आज की फर्स्ट लाइफस्टाइल में टाइम की प्रॉब्लम की वजह से हम लोग बहुत बार ज़्यादा खाना बना के फ्रिज में रख देते हैं, जिसको हम बाद में गर्म करके खाते हैं। और फिर कभी कभी घर में कुक दिन में एक बार आता है जो तीन टाइम का खाना एक ही बारी में बना के जाते हैं और हम उसको बाद में गर्म करके फिर से खाते हैं। या फिर कभी हम एक ही टाइम का खाना बना रहे होते हैं पर वो ज़्यादा बन जाता है तो हम उसको फ्रिज में रख देते हैं और बाद में उसको reheat करते हैं। आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, ऐसे बहुत सारे फूड आइटम हैं जिनको reheat करने से, मतलब एक बार कुक करने के बाद फिर से उसको ठंडा हो जाने के बाद उसको गर्म करने से सिर्फ उसका न्यूट्रिशन वैल्यू ही ख़त्म नहीं हो जाता, वो हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ Subarna और आप लोग देख रहे हो मेरा YouTube channel livewithsubarna। आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ऐसे सात फूड आइटम के बारे में जिनको कुक करने के बाद अगर आप, आप लोग तभी नहीं खा रहे हो और उसको बाद में reheat करते हो तो उसके अंदर बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिशनल चेंजेस आ जाते हैं, केमिकल चेंजेस आ जाते हैं जो ह्यूमन हेल्थ के लिए बहुत हार्मफुल होता है। चलिए देख लेते हैं वो कौन कौन से सात फूड आइटम है और उनको आपको क्यों reheat नहीं करना चाहिए। स्पिनच में होता है नाइट्रेट। नाइट्रेट ह्यूमन हेल्थ के लिए अच्छा होता है, पर अगर कुक्ड स्पिनच को आप लोग बार बार reheat करोगे तो ये नाइट्रेट नाइट्राइट में कन्वर्ट हो जाता है जो ह्यूमन हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है। और अगर स्पिनच को आप दो बार से ज़्यादा reheat करते हो तो ये नाइट्राइट फिर बन जाता है नाइट्रोसामाइन, जो बेसिकली कार्सिनोजेनिक है। कार्सिनोजेनिक मतलब
ये नाइट्रोसामाइड ह्यूमन बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में कैंसर पैदा कर सकता है।
तो दोस्तों, स्पिनच आप जब भी बनाओगे तब इतना ही क्वांटिटी में बनाओ जितना आप एक बारी में खा सकते हो। उसको रेफ्रिजरेट करके बाद में गर्म करके खाना अवॉइड करो। आप लोगों ने अगर नोटिस किया होगा, अगर आप चिकन को फ्रेशली कुक करके खाते हो तो इजीली डाइजेस्ट हो जाता है, पर अगर आप चिकन को पहले से कुक करके फ्रिज में रखा हुआ है उसको गर्म करके खाते हो तो डाइजेशन इश्यूज बनते हैं। इसका रीज़न है कि
चिकन में जो प्रोटीन होता है उसका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है उसको बार बार गर्म करने से। एज ए रिजल्ट वो हमारे डाइजेशन सिस्टम के लिए डिफ़िकल्ट हो जाता है टू डाइजेस्ट करना।
Eggs are good animal protein as well, तो एग में भी वही प्रॉब्लम होता है जो चिकन में होता है।
तो बार बार गर्म करने से एग के प्रोटीन स्ट्रक्चर में जो चेंज आ जाते हैं वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को सपोर्ट नहीं कर पाता।
मशरूम को बार बार गर्म करने से उसके अंदर की प्रोटीन की ब्रेकडाउन हो जाती है और ये प्रोटीन ब्रेकडाउन के बाद एक ऐसा केमिकल बनते हैं जो
हमारे बॉडी के अंदर free radical and oxidised nitrogen की मात्रा को बढ़ा देती है, which is very harmful for human health.
Cooked potato को रख देने से उसके अंदर एक बैक्टीरिया बनता है। इस बैक्टीरिया को बोलते हैं
Clostridium botulinum.
Bacteria के साथ अगर आप लोग इस पोटैटो को फिर से गर्म करते हो तो ये बैक्टीरिया से पोटैटो के अंदर एक food poisoning कंपाउंड की सिक्रिएशन होती है, इसको बोलते हैं बॉटुलिज्म। ये कंपाउंड अगर आपकी बॉडी के अंदर गया तो इससे एक बहुत गंदा food poisoning हो सकती है जो नॉर्मल food poisoning से बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है।
हमारी इंडियन फ़ूड हैबिट में हम लोग बहुत ज़्यादा डीप फ्राइड Foods खाते हैं। डीप फ्राइड फ़ूड के लिए हमें यूज़ करना होता है बहुत ज़्यादा ऑयल और जो फ्राइंग के बाद भी बच जाते हैं तो उस ऑयल को स्टोर करके रखना और बाद में यूज़ करना बहुत कॉमन हैबिट है हर एक इंडियन हाउस होल्ड में। पर आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, इस ऑयल को जब आप फिर से गर्म करते हो ये ऑयल ट्रांसफैट में कन्वर्ट हो जाता है। ये ट्रांसफैट आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है।
कुकिंग ऑयल को बार बार reheat करके यूज़ करने से massive heart attack and sudden death भी हो सकता है।
आप लोगों की कोशिश यही होनी चाहिए कि डीप फ्राइड फ़ूड मत खाया करो। अगर डीप फ्राइड फ़ूड कभी कभार घर में बन भी रहा है, उसका जो एक्सेस ऑयल है उसको इमीडिएटली अगर आप लोग किसी और खाना बनाने में यूज़ कर सकते हो तो बहुत ही अच्छा है। उसको स्टोर करके बाद में प्लीज़ यूज़ मत करो। एक बार बन जाने के बाद अगर उसको आप फिर से गर्म कर रहे हो तो टी में टैनिन की मात्रा बढ़ जाती है। टैनिन की मात्रा बढ़ जाने की वजह से टी
में टैनिन की मात्रा बढ़ जाती है जो डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर एंजाइम्स को इनएक्टिव कर देते हैं, एंजाइम के सिक्रीशन को भी कम कर देते हैं, इंटेस्टाइन में विटामिन्स एंड मिनरल्स के एब्जॉर्प्शन को भी हैम्पर करता है
और ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के कैंसर के चांसेस को भी इंक्रीज़ करता है।
सो, दोस्तों please avoid reheating your tea. जब भी टी को आप बनाते हो तभी पी लीजिए, उसको बाद में गर्म करके प्लीज़ मत पीजिए।
और दोस्तों मेरा ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe. अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए। सब लोग बहुत अच्छे से रहना। किसी को भी कस्टमाइज डाइट प्लान चाहिए तो आप लोग मुझे ईमेल कर सकते हो। मेरा मेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। हम लोग बहुत जल्द फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर गाइस।